जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Gs with ashu पर। आज की वन शॉट की वीडियो bihar parichari group D पर भारी पड़ने वाली वीडियो है। हम केवल आठ मिनट के अंदर ऐसे बीस प्रश्न को देखेंगे जो आपके एग्जाम को फतह करने में काफ़ी हेल्प करेगा। अगर आपका सपना है बिहार परिचारी बनने का तो, तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी कारगर साबित होने वाली है। स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक और सेशन ख़त्म होने के बाद किसी भी एक ग्रुप में शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं और आप लोग भी सोचिएगा अपना आंसर क्या हो सकता है। पहला प्रश्न है, भारतीय नौसेना के पश्चिमी कमान का मुख्यालय कहाँ है? भारतीय नौसेना के पश्चिमी कमान का मुख्यालय है मुंबई में, ऑप्शन नंबर डी। जबकि पूर्वी कमान का मुख्यालय है विशाखापट्टनम में, दक्षिणी कमान का मुख्यालय है कोची में और पश्चिमी कमान का मुख्यालय है मुंबई में। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या वंशानुगत रोग नहीं है? वंशानुगत रोग नहीं है leukaemia, option number D. Thalassaemia, वर्णांधता और हीमोफीलिया वंशानुगत रोग हैं। ल्यूकेमिया एक प्रकार का कैंसर है जो रक्त और अस्थि मज्जा को प्रभावित करता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों से ढका हुआ है? उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों से ढका हुआ है वह क्षेत्र है पश्चिमी घाट का क्षेत्र, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, शक्ति की एसआई इकाई निम्नलिखित में से कौन सी है? तो दोस्तों शक्ति की एसआई इकाई होती है वाट, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पश्चिम बंगाल डैश देशों के साथ सीमाएं साझा करता है। तो दोस्तों पश्चिम बंगाल तीन देशों के साथ सीमाएं साझा करता है, ऑप्शन नंबर डी। पश्चिम बंगाल तीन देशों के साथ सीमाएं साझा करता है। पश्चिम बंगाल नेपाल, भूटान और बांग्लादेश के साथ अपनी सीमाएं साझा करता है। अगला प्रश्न है, फलों के कृत्रिम पकने में कौन सी गैस का उपयोग होता है? फलों के कृत्रिम पकने में जो गैस का उपयोग होता है वह गैस है एसिटिलीन, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा लोहे का शुद्धतम रूप है? इसमें लोहे का शुद्धतम रूप हो जाएगा पीटवा लोहा, ऑप्शन नंबर डी।
अगला प्रश्न देखते हैं, पृथ्वी के वायुमंडल में सबसे प्रचुर मात्रा में उत्कृष्ट गैस कौन सी है? पृथ्वी के वायुमंडल में सबसे प्रचुर मात्रा में उत्कृष्ट गैस है आर्गन, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि यूएनओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों यूएनओ का मुख्यालय स्थित है न्यूयॉर्क में और इसकी स्थापना की गई थी 1945 में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस माध्यम में ध्वनि सबसे तेज यात्रा करती है? ध्वनि सबसे तेज यात्रा करती है ठोस माध्यम में, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सभी चुंबकीय पदार्थ अपना चुंबकीय गुण कब खो देते हैं? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अत्यधिक गर्म करने पर। अगला प्रश्न है, प्रायद्वीपीय भारत में एकमात्र बारहमासी नदी कौन सी है? प्रायद्वीपीय भारत में एकमात्र बारहमासी नदी है कावेरी, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, मानव खोपड़ी में कितनी अस्थियां मौजूद होती है? मानव खोपड़ी में मौजूद होती है उनतीस अस्थियां, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, Rani Jhansi marine national park कहाँ स्थित है? Rani Jhansi marine national park स्थित है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, डैश लोकसभा के छठे अध्यक्ष थे जो बाद में भारत के राष्ट्रपति बने। तो दोस्तों वह थे Neelam Sanjiva Reddy, option number B. Neelam Sanjiva Reddy Lok Sabha के छठे अध्यक्ष थे जो बाद में भारत के राष्ट्रपति बने थे। अगला है, निम्नलिखित में से किसने सभी तीन मेज गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था? सभी तीन गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था बी आर अंबेडकर ने, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, डैश एक कीट पकड़ने वाला पौधा है। तो दोस्तों वह है घटपर्णी, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, डैश को वैज्ञानिक समाजवाद के जनक के रूप में जाना जाता है। वैज्ञानिक समाजवाद के जनक के रूप में जाना जाता है कार्ल मार्क्स को, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, भौतिक का पहला नोबेल पुरस्कार किसने जीता था? भौतिक का पहला नोबेल पुरस्कार जीता था डब्ल्यू सी रॉन्टगन ने, ऑप्शन नंबर बी। अगला और अंतिम प्रश्न देखते हैं, वार एंड पीस नामक उपन्यास के लेखक कौन हैं? वार एंड पीस नामक उपन्यास के लेखक हैं Leo Tolstoy, option number B. Thank you.